तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्मराशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 31 मई 2020 रविवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रहों का सीधा असर 12 में से 4 राशि वालों पर रहेगा। यह चार राशियां आज भाग्यशाली रहेंगी। तो इन चार राशियों में आज है मिथुन, कर्क, सिंह और तुला राशि वाले लोग। वहीं अन्य आठ राशि वालों को आज सामान्य लाभ के योग बन रहे हैं। तो आज ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि है, रविवार का दिन है। आज सूर्योदय होगा प्रातःकाल पाँच बज के तेईस मिनट पर और सूर्यास्त होगा शाम सात बज के चौदह मिनट पर। और आज दिन की शुरुआत उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र से होगी। आज वज्र एवं सिद्धि नाम के दो शुभ योग रहेंगे और आज चंद्रमा का संचरण सिंह राशि में होगा। आज का शुभ समय अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दिन के ग्यारह बज के इक्यावन मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के छियालीस मिनट तक शुभ समय रहेगा। इस श्रेष्ठ मुहूर्त में आप कोई भी शुभ नया व मांगलिक कार्य आरंभ कर सकते हैं। और आज का अशुभ समय दुष्ट मुहूर्त प्रारंभ होगा सायंकाल पाँच बज के तेईस मिनट से आरंभ होकर के तो शाम के छह बज के अट्ठारह मिनट तक अशुभ समय रहेगा। इस समय अवधि में आप कोई भी शुभ मांगलिक कार्य की शुरुआत करने से बचें। और आज राहु काल रहेगा शाम के पाँच बज के तीस मिनट से आरंभ होकर के तो शाम के सात बज के चौदह मिनट तक राहु काल रहेगा। इस दौरान आप किसी भी नई वस्तु की खरीदारी नहीं करें, किसी भी प्रकार का लेन देन का कार्य नहीं करें। और आज दिशाशूल रहेगा पश्चिम दिशा में, तो आज के दिन आप पश्चिम दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ नया व मांगलिक कार्य आरंभ नहीं करें, पश्चिम दिशा की यात्रा भी आप नहीं करें। तो आज रविवार का दिन है जो भगवान सूर्य नारायण को समर्पित है। आज के दिन सूर्य भगवान की सच्चे मन से पूजा आराधना करने से, व्रत करने से मान सम्मान व यश की प्राप्ति होती है। व्यापार, व्यवसाय, नौकरी आदि में सफलता मिलती है। और इसके अलावा जिनका विवाह नहीं हुआ हो, शादी विवाह में ज़्यादा बाधाएं आ रही हो, तो आज के दिन सूर्य नारायण भगवान की उनको विशेष उपासना करना चाहिए। तो आज आपकी जन्म राशि के अनुसार सूर्य नारायण भगवान की विशेष कृपा पाने के लिए कुछ खास व सरल से उपाय व मंत्र आज आपको हम बताएंगे, जिससे कि आपको कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी, यश की प्राप्ति होगी और अच्छी उन्नति आप जीवन में कर पाएंगे। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज पैसों को लेकर मन में असंतोष रहेगा, उसका असर आपके घर परिवार के रिश्तों पर रहेगा।
इसलिए अपने मन में थोड़ी सी सुकून की भावना आपको बनाना चाहिए। अगर आप ध्यान से सोचेंगे तो आपकी पैसे की ज़रूरतें बहुत भाग्यशाली रूप से पूरी होती चली जाएगी और यह भी एक आशीर्वाद के रूप में रहेगा। आज आपकी सकारात्मक सोच आपके कारक, आपके लिए काफ़ी कारगर साबित होगी। स्वास्थ्य पहले से काफ़ी बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के बाद अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य भगवान की प्रसन्नता के लिए गाय के शुद्ध घी का दिया जलावें। उगते हुए सूर्य भगवान की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। तांबे के पात्र में शुद्ध जल, गंगा जल, चंदन, पुष्प अक्षत डाल करके तीन बार सूर्य भगवान को अर्घ्य प्रदान करें और सूर्य नारायण भगवान के इस महामंत्र का अधिक से अधिक जाप करें। ओम घृणी सूर्याय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज अपना मनोबल पॉजिटिव दिशा में रखेंगे तो आपके लिए काफी फायदेमंद रहेगा। आज कोई अच्छी खबर आपको मिल पाएगी। आज कार्य क्षेत्र में आज कोई बड़ा कदम आप उठा सकते हैं जिससे आपको काफी धन लाभ के योग बनेंगे। इस राशि के लोगों को आज किसी निजी काम से यात्रा के योग बन सकते हैं। आज परिवार के सदस्यों के साथ आपका तालमेल काफी बेहतर रहेगा। आज अपनों से बड़ों का आशीर्वाद लें, आपका दिन बेहतर व्यतीत होगा। अपनी ही कार्य क्षमताओं पर सवाल खड़े करते चले जाने से आज आपको बचना चाहिए। आज सकारात्मक विचारधारा आपको रखना चाहिए। वैसे स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन सामान्य है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य भगवान की प्रसन्नता के लिए गाय के शुद्ध घी का आटे का दिया जलावें। उगते हुए सूर्य भगवान की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करने के बाद तांबे के पात्र में गंगा जल, गुलाब जल, चंदन, इत्र आदि मिलाकर के तीन बार अर्घ्य प्रदान करें और सूर्य नारायण भगवान के इस महामंत्र का अधिक से अधिक जाप करें। ओम भास्कराय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज का दिन आपके लिए काफी फायदेमंद साबित होगा। बिजनेस संबंधी कार्यों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा। आज किसी काम में थोड़ी कोशिश करने से आपको अधिक फायदा मिल पाएगा। आज धन लाभ के नए मार्ग आपको मिलेंगे। विद्यार्थी वर्ग के लिए आज का दिन काफी अच्छा रहेगा। तकदीर पर विश्वास करना और सपने देखना आपके लिए बेहतर रहेगा। उसी अनुपात में मेहनत बढ़ जाए तभी आपको फायदा भी मिलता रहेगा।
आप सिर्फ धन लाभ के सपने देख रहे हैं और असंतुष्ट होते चले जा रहे हैं। ऐसे ऐसे में इस आदत को आपको परिवर्तित कर लेना चाहिए। अपनी विचारधारा को आज आपको अच्छी रखना चाहिए। सकारात्मक विचारधारा के साथ काम करेंगे तो काफ़ी आप सफल रहेंगे। आज का दिन स्वास्थ्य की दृष्टि से काफ़ी बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य भगवान की प्रसन्नता के लिए गाय के शुद्ध घी का दीपक जलावें। गंध पुष्प अक्षत के द्वारा सूर्य भगवान की पूजन करें। सूर्य भगवान को लाल पुष्प, लाल वस्त्र अर्पण करें। गुड़ घी का नैवेद्य अर्पण करें और सूर्य भगवान को यथाशक्ति गंध पुष्प अक्षत डाल करके अर्घ्य प्रदान करें। सूर्य नारायण भगवान के इस महामंत्र का अधिक से अधिक जाप करें। ओम आदित्याय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप विश्वास कीजिए, खुद पर यकीन ही बहादुरी की असली परख होती है, क्योंकि इसी के बल पर आप लंबे वक्त से चली आ रही बीमारी से निजात पा सकेंगे या किसी समस्या से निजात पा सकेंगे। आज के दिन आप ऊर्जा से भरे हुए रहेंगे और मुमकिन है कि अचानक अनदेखा मुनाफा आपको मिल जाए। घर का कुछ समय से टलता आ रहा कामकाज आज थोड़ा वक्त ले सकता है। दूसरों की दखल अंदाजी गतिरोध आपको पैदा कर सकती है। अगर आज आप यात्रा पर जा रहे हैं तो आपको अपने सामान की अतिरिक्त सुरक्षा करने की आवश्यकता है। आपके जीवन साथी की मांगे तनाव का कारण बन सकती है। अकर्मण्यता पतन की जड़ होती है, इसलिए कर्म पर ध्यान दें। ध्यान व योगाभ्यास करके आप इस समय जड़ता को दूर भगा सकेंगे, आलस्य को दूर भगा सकेंगे। आत्मविश्वास इससे आपका बढ़ा हुआ रहेगा, स्वास्थ्य भी बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य भगवान की प्रसन्नता के लिए गाय के शुद्ध घी का आटे का दिया जलावें। उगते हुए सूर्य भगवान की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें, लाल पुष्प अवश्य चढ़ावें। सूर्य भगवान को मिठाई का भोग अर्पण करें, कर्पूर से आरती उतारें और सूर्य भगवान को तांबे के पात्र में गंगा जल, शुद्ध जल, चंदन और गुलाब का पुष्प डाल करके तीन बार अर्घ्य प्रदान करें। सूर्य नारायण भगवान के इस महामंत्र का अधिक से अधिक जाप करें। ओम दिवाकराय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि अटके हुए मामले और घने होंगे व खर्चे आपके दिमाग पर छा जाएंगे। बच्चे और बुजुर्ग खुद के लिए आपसे ज़्यादा समय की मांग कर सकते हैं। आज प्रेम संबंधों में अपने स्वतंत्र विवेक का इस्तेमाल करना बेहतर रहेगा। मुमकिन है कि आपके अतीत से जुड़ा कोई शख्स आज आपसे संपर्क कर सकता है। इस दिन को यादगार भी बना सकता है।
आप एक बेहतरीन जीवन साथी होने की खुश खुशकिस्मती को शिद्दत से महसूस कर पाएंगे। दूर स्थान से जुड़ा हुआ असंतोष आपको परेशान कर सकता है। उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी हो सकती है जिनका आपको पूरी तरह से आभास भी नहीं हो। ऐसे में लोगों से, लोगों के प्रति असंतोष बढ़ा लेना आपके लिए ठीक नहीं रहेगा। लोगों से अच्छा व्यवहार करना, प्रेमपूर्ण व्यवहार करना, सकारात्मक विचारधारा रखना आज आपके लिए काफ़ी फायदेमंद रहेगी। आज का दिन स्वास्थ्य की दृष्टि से काफ़ी अच्छा है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात उगते हुए सूर्य भगवान के निमित्त पूर्व दिशा में शुद्ध घी का दिया जलावें। सूर्य भगवान को तांबे के पात्र में शुद्ध जल, अक्षत, गुलाब का पुष्प, इत्र, चंदन आदि डाल करके तीन बार अर्घ्य प्रदान करें। गुड़ घी का नैवेद्य अर्पण करें और सूर्य नारायण भगवान के नाम मंत्र का अधिक से अधिक जाप करें। ओम सूर्य नारायण नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक जाप करें तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। तो कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपका दिन उत्तम रहेगा। आज मित्रों के साथ कहीं घूमने फिरने का प्लान कर सकते हैं। अविवाहितों के लिए दिन काफी अच्छा है। मनचाहा जीवन साथी मिल सकता है या विवाह प्रस्ताव कहीं से मिल सकता है। इस राशि के विवाहित आज साथी, साथी की पिछली गलतियों को माफ करके एक नए सिरे से दिन की शुरुआत कर सकेंगे। आज भौतिक सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी कर पाएंगे। आज हनुमान चालीसा का पाठ करना काफी फायदेमंद रहेगा। आपका वैवाहिक जीवन सुखमय रहेगा। पैसे के लेन देन से आप परेशान हो सकते हैं। अपनी आमदनी से आप संतुष्ट नहीं हैं, इसलिए बढ़ते हुए दबाव आपके लिए ठीक नहीं लग रहे हैं। आज आपको तनाव मुक्त रहने की आवश्यकता रहेगी, जिससे कि कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता प्राप्त कर लेंगे। आज का दिन स्वास्थ्य की दृष्टि से सामान्य रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के बाद सूर्य भगवान की प्रसन्नता के लिए अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में शुद्ध घी का आटे का दीपक जलावें। उगते हुए सूर्य भगवान की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। सूर्य भगवान को लाल पुष्प, लाल वस्त्र अर्पण करें। गुड़ घी की धूप अर्पण करें और सूर्य भगवान को मिठाई का नैवेद्य अर्पण करें। यथाशक्ति सूर्य नारायण भगवान के इस महामंत्र का अधिक से अधिक जाप करें, ओम भानवे नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा।
अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अचानक यात्रा करना थकावट भरी हो सकती है। आप खुद को नए रोमांचक हालात में पाएंगे जो आपको आर्थिक फायदा पहुंचाएंगे। मुमकिन है कि माता-पिता आपकी बात को गलत तरह से समझें क्योंकि आपने अपनी बात भली भांति उनके सामने नहीं रखी हो। सुनिश्चित करें कि आपकी बात उन्हें ठीक तरीके से समझ में आए। प्रेम और रोमांस आपको खुशमिजाज बनाए रखेंगे। महत्वपूर्ण लोगों के साथ बातचीत करते वक्त अपने शब्दों पर गौर अवश्य करें। आप महसूस करेंगे कि शादीशुदा जिंदगी आपके लिए वाकई खुश नसीबी लेकर के आई है। केस सज्जा और मालिश जैसे क्रियाकलापों में काफ़ी समय लग सकता है। आज इसके बाद भी आप का, काफ़ी अच्छा महसूस कर पाएंगे। अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देना आज आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के बाद सूर्य भगवान के निमित्त अपने घर की पूर्व दिशा में शुद्ध घी का दीपक जलावें। उगते हुए सूर्य भगवान को तांबे के पात्र में शुद्ध जल, गंगा जल, चंदन, इत्र, गुलाब का जल मिला करके तीन बार श्रद्धापूर्वक अर्घ्य प्रदान करें और सूर्य नारायण भगवान के इस महामंत्र का 108 बार जाप करें। ओम दिवाकराय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। तो वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि निश्चित तौर पर वित्तीय स्थिति में सुधार रहेगा, लेकिन साथ ही खर्चों में बढ़ोतरी होगी। उन लोगों के साथ कुछ समय बिताए जो आपको चाहते हैं, आप पर विश्वास करते हैं, आपका ख्याल रखते हैं। प्रेम मोहब्बत के लिहाज से आज का दिन मुश्किल रहेगा। छुपे हुए दुश्मन आपके बारे में अफवाहें फैलाने की कोशिश कर सकते हैं। गुप्त शत्रुओं से सावधान रहें। खर्चों को लेकर जीवन साथी से तनातनी होना संभावित रहेगी। आप बहुत कुछ करना चाहते हैं, फिर भी मुमकिन है कि आप आज चीज़ों को बात के लिए टाल दे, इसलिए ऐसी आदत को बदल देना चाहिए। दिन खत्म होने से पहले आपको उठ जाना चाहिए और अपने काम पर लग जाना चाहिए, नहीं तो आपको महसूस होगा कि पूरा दिन वैसे ही बर्बाद हो गया है। आपकी अच्छाई भरपूर उभर करके सामने आएगी और यह बात आपके लिए काफ़ी अच्छी रहेगी। आज का दिन स्वास्थ्य की दृष्टि से काफ़ी अच्छा है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य भगवान को प्रसन्न करने के लिए गाय के शुद्ध घी का आटे का चार मुखी दीपक जलावें। दीपक का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। उसके पश्चात उगते हुए सूर्य भगवान की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। सूर्य भगवान को तांबे के पात्र में शुद्ध जल, गंगा जल, गुलाब जल मिला करके, चंदन आदि मिला करके तीन बार श्रद्धापूर्वक अर्घ्य प्रदान करें और सूर्य भगवान के इस महामंत्र का 108 बार जाप करें। ओम घृणी सूर्याय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा।
अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि खर्चे आपके बढ़ रहे हैं, नुकसान भी ज़्यादा हो सकता है। मन भी आपका दुखी रहेगा क्योंकि आपकी कोशिशें उस रूप में फल नहीं दे पा रही है। आज आपका दिन वैसे शानदार रहेगा, रिश्तों में आपके मजबूती आने से आपके साथ सब कुछ अच्छा ही अच्छा रहेगा। विद्यार्थी वर्ग के लिए किसी नए कोर्स को ज्वाइन करने का विचार अच्छा रहेगा। आज का दिन शुभ है। आज कोई करीबी मित्र आपसे मिलने आ सकता है, उसकी मदद आपको मिल सकती है। इस राशि के विवाहित लोग आज कहीं पिकनिक या घूमने फिरने जाने का प्लान कर सकते हैं। आज अपने स्वास्थ्य के प्रति आप थोड़े गंभीर रहेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। खान पान पर नियंत्रण रखेंगे तो आज आपका स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक सात है, शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य भगवान को प्रसन्न करने के लिए गाय के शुद्ध घी का दीपक जलावें। उगते हुए सूर्य भगवान को तांबे के पात्र में शुद्ध जल, गंगा जल, गुलाब जल, चंदन, पुष्प, अक्षत डाल करके तीन बार श्रद्धापूर्वक अर्घ्य प्रदान करें। गुड़ घी की धूप अर्पण करें, मिठाई का नैवेद्य अर्पण करें। कर्पूर से सूर्य भगवान की आरती उतारें और सूर्य भगवान के इस महामंत्र का अधिक से अधिक जाप करें। ओम सूर्य नारायणाय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपका दिन आपके फेवर में रहेगा। आज आप फ्री टाइम में संगीत आदि सुनना पसंद करेंगे। आज अचानक कहीं से धन लाभ के योग बन सकते हैं। आज कानूनी मामलों से आपको राहत मिल पाएगी। आज लोग आपसे काफ़ी प्रभावित रहेंगे। आज कुछ नए लोगों से शुभ काम में आपको मदद मिल पाएगी। आज किसी पार्टी आदि में जाने का अवसर मिल पाएगा या समाज में कहीं सहयोग करने का अवसर मिल पाएगा। आज समाज में सहयोग करने से आपको मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी। आज पैसों के लेन देन में थोड़ी सी सावधानी आप रखें, वरना आपका नुकसान हो सकता है। आज असंतोष को नहीं पनपने दें। आज सकारात्मक विचारधारा बनाए रखें। अपने जीवन साथी से और अपने साथी सहयोगियों से तालमेल बनाए रखने की जरूरत आपके लिए ज़्यादा रहेगी। इससे आपका कार्य क्षेत्र अच्छे से चलेगा और आप अच्छे से उन्नति कर पाएंगे। स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन वैसे सामान्य रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य भगवान की प्रसन्नता के लिए गाय के शुद्ध घी का आटे का चार मुखी दीपक बना करके जलावें और उगते हुए सूर्य भगवान की गंध, पुष्प, अक्षत के द्वारा पूजन करें। लाल पुष्प अवश्य अर्पण करें, लाल वस्त्र अर्पण करें और सूर्य भगवान को मिठाई का नैवेद्य अर्पण करें, कर्पूर से आरती उतारें और सूर्य नारायण भगवान के इस महामंत्र का अधिक से अधिक जाप करें, ओम दिवाकराय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा।
अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि जो धुंध आपके चारों तरफ छाई हुई है और आपकी प्रगति को बाधित कर रही है, उससे बाहर निकालने का निकलने का समय अब आ गया है। आज निवेश के जो नए अवसर आपकी ओर आए उन पर विचार विमर्श अवश्य करें, लेकिन धन तभी लगाएं जब आप उन योजनाओं का भली भांति अध्ययन कर लें। आपका ज्ञान और आप हास प्रयास हास प्रयास चारों ओर लोगों को प्रभावित करेगा। आज अपने प्रियो को क्षमा करना आपको नहीं भूलना चाहिए। आपको अपने दायरे से बाहर निकल निकल करके ऐसे लोगों से मिलने जुलने की ज़रूरत है जो ऊंची जगह पर स्थापित हो। आपके वैवाहिक जीवन से सारा मजा खो सा खो खो गया ऐसा मालूम हो सकता है। अपने जीवन साथी से बातचीत करें, कुछ मस्ती भरी योजना बनाएं। आज प्रेमपूर्ण व्यवहार करना आपके लिए ठीक रहेगा। सेहत के लिहाज से दौड़ लगाना और व्यायाम आदि करना काफ़ी फायदेमंद रहेगा, क्योंकि यह मुफ्त है। इससे आपकी सेहत काफ़ी अच्छी बनी रहेगी। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य भगवान की प्रसन्नता के लिए गाय के शुद्ध घी का दीपक जलावें। उगते हुए सूर्य भगवान की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें, गुड़ घी का नैवेद्य अर्पण करें और सूर्य भगवान की कर्पूर से आरती उतारें और बैठ करके सूर्य भगवान के इस महामंत्र का अधिक से अधिक जाप करें। ओम घृणी सूर्याय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। परिवार वालों के साथ आपका रूखा बर्ताव घर का माहौल तनावपूर्ण बना सकता है। प्रेमपूर्ण व्यवहार करें। आपको दूसरों के साथ वैसा ही व्यवहार करना चाहिए जैसा आप दूसरों से अपने लिए अपेक्षा करते हैं। नए करार काफ़ी फायदेमंद रहेंगे, लेकिन वे उम्मीद के मुताबिक लाभ नहीं पहुंचा पाएंगे। निवेश करते समय जल्दबाजी में निर्णय आपको नहीं लेना चाहिए। इसके अलावा अपने करीबी लोगों के सामने ऐसी बातें उठाने से बचें जो उन्हें उदास कर सकती हो। आज आप कुछ अलग किस्म के रोमांच का अनुभव कर पाएंगे। अपनी खासियत और भविष्य की योजनाओं पर फिर से सोचने का समय रहेगा। किसी नए काम की शुरुआत करने का समय रहेगा। ऐसा लगता है कि आज आप अपने जीवन साथी के साथ बहुत खर्च कर सकते हैं। आज खर्चों पर थोड़ा सा नियंत्रण रखना भी आपके लिए बेहतर रहेगा और अपने स्वास्थ्य के प्रति गंभीर रहें तो ठीक रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य भगवान की प्रसन्नता के लिए गाय के शुद्ध घी का दीपक जलावें। उगते हुए सूर्य भगवान को तांबे के पात्र में शुद्ध जल, गंगा जल, चंदन, इत्र, गुलाब का जल मिश्रित करके थोड़े से अक्षत डाल करके तीन बार सूर्य भगवान को श्रद्धापूर्वक अर्घ्य प्रदान करें। सूर्य नारायण भगवान को गुड़ घी की धूप अर्पण करें, मिठाई का नैवेद्य अर्पण करें और एक श्रीफल अर्पण करें और सूर्य भगवान के इस महामंत्र का अधिक से अधिक जाप करें, ओम भास्कराय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।